हिमाचर परदेश में विधानसभा चुनापरचार अंतिम दोर में पहुँच गया है भाजपा कॉंग्रेस के निता एक दूसरे पर आरोप परत्यारोप करते नजर आ रहे हैं ऐसे में कुलू सदर विधानसभा शेतर में मुख्यमंत्री की जन सभा को लेकर कुलू सदर विधानसभा के कॉंग्रेस प्रत्याशी सुंदर सिंग ठाकूर ने मुख्यमंत्री पर बड़ा हमला बोला उन्होंने कहा कि भाजपा ने अपने कारेकाल के दौरान जनता के पैसों का सरकारी संपति का दुरुप्योग किया है वहीं आज मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर अपने भाजपा के बागियों से ही घिर गए है भाजपा ने जहां अपने वरिष्ट नेताओं की अंदेखी की है तो वहीं अपने कारेकाल के दौरान समाज के हर वर्ग को भी हताश किया है जिसका परिणाम आठ दिसंबर को नजर आएगा समझ आ गया कि यह तो तंबू लगाना तो बड़ा मेंगा काम है और सबसे बड़ी बात है इनकी सभा में लोग ही नहीं आ रहे हैं इतनी छोटी सी जगा में तो हम जो जब मतलव एक पंचाहित का जलसा होता है उतनी तो आज यह रैली करके गे मुख्या मंतरी जी जहां जहां भी जाएंगे वो अपने केंडिडेट के लिए तीन अजार बोट का नुकसान करके जाएंगे तीन से पांच अजार का तो मैं समझता हूँ कि इनके प्रती बिल्कुल भी उतसा लोगों में नहीं है और खास्तोर पे जो जिस परकार के मुद्दे हो तीन सो सत्तर की बात कर रहे है इमाचल में तीन सो सत्तर का क्या लेना देना यह कोई राष्ट्री चुनाब थोड़ी नहीं हो रहा है केंडर का चुनाब और उसके साथ में राम मंदिर की बात कई राम मंदिर की बात तो आगे जब लोकसावा के चुनाब तब आएगी बात अभी तो यहां पे जो मुद्दा है जो अलंत मुद्दा वो ओपियस है उल्ड पेंशन स्कीम को हमारे को लागू करना है उसके साथ में देकर आते वो क्या बोलेंगे जिन्नोंने पांस साल हर बर्ग को युवाओं को बेरोजगारों को हमारे भागवानों को किसानों को कुलू के प्रियाटन अद्यों को कुलू की यह जो कनेक्टिविटी है सडकों के हालात आप देखिए सब बातों पे जब यह मौन रहे तो आज इन्हें जो है जन्ता ने पहले से ही सिगनल दे दिया है कि इनके हाथ में कुछ नि लगने वाला है इसी करके यह सिर्व महज औप्शारिकता हैं यहां के निभा रहे हैं भाजबा के स्टार प्रचारकों को गलीयों में गमाये जा रहा है अभी मैं देख रहा था कल परसों उत्र खंड के जो मुख्यमंत्री है उन्हें या पर बार-णमबर जो मियाबेड में गलीयों में गमाये जारा था आप देखिए ये इनके साथ कोई भी जनता का बिल्कुल भी रुजान नहीं आ रहा है इस वज़े से इनको जो है ये छोटे छोटी गल्लियों में अपने स्टार परचारकों को गुमा रहे हैं और मुख्यमंतरी जी नियत्तिय हैं मुख्यमंतरी जी के साथ अपने लोग ही नहीं हैं मुख्यमंतरी जी को अपने लोगों ने गेर रखा है और जो इनके बगावत के सुर जिस परकार से इन्होंने अपने बरिश्ट लोगों को नकारा है पिछले सालों में तो उसका साफ पर नाम अभी नज़र आने लगे हैं OPS का मुद्धा बिलकुल गरम है एंप्लोईज पूरी तरह इनके खिलाब वोटिंग कर चुका है आगे भी कर रहा है और यूवा, किसान, बागवान आप देखेंगे अभी हमने कल यहां पे रैली रखी है तो हम अंदाजा लगा रहे हैं कि हमेरे पास 20,000 से ओपर की बीडिय कर दाल सकता है एंप्लोई यहां दो पर बीडिया